नमस्कार दोस्तों, ये 25 अप्रैल का अखबार है और 25 अप्रैल के अखबार में जो पहली न्यूज़ पढ़नी है वह है amendment to factory act put on hold in Tamil Nadu. Amendment of factory act, factory act जो है वो एक्चुअल में ये जो बनाया गया था इसमें क्या था, factories Tamil Nadu amendment act 2023 which sought to provide flexibility in increasing working hours beyond 8 hour shift in factories. मतलब ये क्या कर देता कि 8 घंटे जो होते हैं उससे ज़्यादा भी आप काम करा सकते हैं, इनकी अनुमति दे देता। ऐसी अनुमति होनी भी चाहिए क्योंकि कभी-कभी एक्स्ट्रा वर्क कराना होता है या फिर बहुत सारे ऐसे छूट नहीं मिलते हैं फैक्ट्रियों को या वैसे कंपनियों को, तो वो काम कराना पसंद नहीं करती हैं। चूँकि अभी काम का दबाव धीरे-धीरे बढ़ेगा, वो हमारे उत्पादन में भी बढ़ेगा, तो ऐसे नियम कानून दिए जाते हैं। फिर यदि ये ज़्यादा हनन करेंगे तो फंडामेंटल राइट तो हमारे हैं ही, है ना। इसके बाद जो है पढ़ना है वो हमारे, हमें पेज नंबर 8 पे पढ़ना है। पेज नंबर 8 पे जो है वो है pending bills, the issue of gubernatorial, gubernatorial है ना, गवर्नेटोरियल, गवर्नेटोरियल का मतलब राज्यपाल से है ना, गवर्नर से है। जो अमेरिका में जो राज्य हैं उनके जो प्रमुख हैं उनको गवर्नर कहा, मतलब यही कहा जाता है गवर्नेटोरियल। तो उसी पे बात की गई है कि कैसे पेंडिंग बिल्स को रोक सकते हैं या उनको, जैसे तमिलनाडु में आर एन रवि ने जो किया था उसी पे ये पूरी बात की गई है, है ना। रिलेवेंट आर्टिकल्स क्या हैं इसी पे बात की गई है। तो आप इसे पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि राज्यपाल किसी भी बिल को कितने दिन रोक सकता है, इसकी कोई व्याख्या तो नहीं है, पर एक मौलिक या एक प्राकृतिक तौर पे कितने दिनों तक रोका जाना चाहिए इस पे अभी बहस चल रही है और इस पर हो सकता है आने वाले दिनों में कुछ बदलाव दिखे। तो इसके लिए जो जो आर्टिकल्स हैं वहाँ पे आपको ये देखना है। जैसे आप आर्टिकल 200 है ना, assembly and present it to the him as per option given article 200, तो इसे आप देख लेंगे। आर्टिकल 355 है, है ना, जो राष्ट्रपति शासन के लिए सिफारिश करते हैं। तो इस प्रकार से आप ये पूरा देखेंगे तो ये समझ में आ जाएगा। इसके बाद है Indian diplomacy and the horses of interest. ये एक तरीके से आ, जो भारत की कूटनीति है और जो हमारे इंटरेस्ट हैं, जो हमारे मतलब जो हमारे लाभ की बातें हैं, उनके बारे में यहाँ पे बात की गई है कि किस प्रकार से रसिया यूक्रेन विवाद युद्ध में हम अपने जो हित हैं उनको सर्वोपरि रख सकते हैं। उनके लिए जैसे आपने यहाँ पे देखा होगा कि रसिया से हमने ऑयल इंपोर्ट करना बंद नहीं किया और बढ़ा दिया है। अभी हमने कल के न्यूज़ में देखा कि लगभग मतलब सेकेंड स्तर पे पहुँच चुके हैं, है ना। तो इसी पे इस ये बात की गई है कि हम जो भी काम करते हैं वो सीधी सीधी बात है कि अपने अपने इंटरेस्ट पे, है ना। इसके बाद जो है the many benefit of marriage equality, है ना। एल जी बी टी क्यू का जो अभी चल रहा है कि सेम सेक्स मैरिज क्यों नहीं होना चाहिए, इसी पे पूरी बात की गई है, एक बहस की गई है, एक कई पहलुओं को उजागर उजागर किया गया है, तो आप इसे यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद जो अगली न्यूज़ है वो इम्पॉर्टेंट है, वैगनर ग्रुप। वैगनर ग्रुप एक प्राइवेट मिलिशिया ग्रुप है, प्राइवेट सैन्य संगठन है जो रसिया में एक कंपनी द्वारा संचालित किया जाता है और इसकी मौजूदगी अफ्रीकी देशों में, अफ्रीकी के साथ साथ एशियाई देश में, सीरिया में, यूरोपीय देश यूक्रेन में, है ना, लीबिया में, सूडान में, ठीक है, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिकन में, माली में और मोजाम्बिक में देखा गया है, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्यों देखा गया है, वैगनर ग्रुप क्या कर रहे हैं, तो इसी पे बात की गई है कि वैगनर ग्रुप आखिर अभी जो देखा जा रहा है आ, सूडान में, वो उसका क्या महत्व है। तो इसी आर्टिकल पे ये सारी चीज़ें बताई गई हैं, इसे आप पढ़िए, आप आसानी से समझ में आ जाएगा। वैगनर ग्रुप क्या है, तो रसिया का एक मिलिट्री संगठन है जो निजी सेना एक तरीके से रखते हैं और इसके लिए फंड कौन देता है, तो वो एक जो उद्योगपति है वो देता है और इसके बदले में सरकारों को सेवाएं देता है। जैसे रसिया की तरफ से यूक्रेन में लड़ने के लिए वैगनर ग्रुप के लड़ाके गए हैं और उनको सीधी सी बात है कि रसिया सरकार द्वारा मदद मिलती है, ठीक है। How to check relative humidity on a hot day to keep yourself cool, page number 11 में यही है कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी कैसे चेक करें, है ना। Dry bulb temperature one two three four five six seven eight nine ten, यदि ड्राई बल्ब टेम्परेचर एक आता है तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी 88 है, टू आता है तो इतना है, थ्री आता है तो इतना है। इसी तरीके से ये चेक किया जा सकता है, इसी पे बात की जा रही है, है ना। तो आप इसे देख लेंगे, ये थोड़ा सा कैलकुलेसिव है तो इसको आप कैलकुलेट करके या इस तरीके से पढ़ के समझ लेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। इसके बाद जो है Demystifying Kesavananda Bharati case web page delves deep into history, है ना, पेज नंबर 12 पे है, है ना, पेज नंबर 12 पे है। तो केशवानंद भारती से संबंधित जो केस है, demystifying Kesavananda Bharati case web page delves deep into history. Chief Justice of India D Y Chandrachud on Monday announced that the Supreme Court has created a special web page for the Kesavananda Bharati case in which a 13 judge bench, the largest constituted in court history, through a wafer thin majority 7-6 held the parliament cannot amend the basic structure of the constitute, uh, constitution. इसके लिए एक वेब पेज बनाया जाएगा, ये बहुत अच्छी बात है। तो इसी पे बात की गई है। और उसके बाद ninety ninth national judicial appointment commission की बात की गई है, इसी पे पूरे बात की गई, तो आप इसे पढ़ लेंगे। इसके बाद है nuclear liability issue not yet resolve at Jaitapur project French firm EDF, है ना, पेज नंबर 12 में ही है कि न्यूक्लियर लाइबिलिटी आखिर issue not yet resolve for Jaitapur project. Jaitapur project में 2 years after the French energy company Electricité de France submitted the techno commercial offer for the construction of six nuclear reactor in Maharashtra. अब न्यूक्लियर लाइबिलिटी किसकी होगी? जैसे कोई एक क्या बोलते हैं न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट बन रहा है, अब वहाँ पे कोई दुर्घटना होती है तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? रिएक्टर से कोई रिसाव होता है, रिएक्टर में विस्फोट होता है, रिएक्टर में कोई भी ऐसी दुर्घटना होती है तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगी, कौन लेगा? इसी पे अभी तक कोई रिजॉल्व नहीं हुआ है, तो इसी पे बात की गई है। और जैतापुर में जो प्रोजेक्ट लगाया गया है वो किस प्रकार का रिएक्टर लगाया जाएगा, इसको आपको पढ़ना है। साथ ही साथ आपको ये पढ़ना है कि भारत में कितने प्रकार के रिएक्टर काम कर रहे हैं और भविष्य का रिएक्टर हमारा कौन सा है। ठीक है दोस्तों, ये आपको यहाँ से पढ़ना है। इसके बाद जो है vibrant village plan to be merged with PM Gati Shakti. Vibrant village जो नॉर्थ ईस्टर्न या चीन से लगते हुए सीमा के साथ जो वाइब्रेंट विलेज प्लान है उसको मर्ज किया जाएगा किसमें, पीएम गति शक्ति के साथ में। ठीक है, तो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम जो है वो चीन के साथ लगते हुए राज्यों की सीमाओं पर ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है। ठीक है, तो ये आप देख लेंगे। इसके बाद है SC transfer all file against comedian Farooqui to Indore, है ना।
सुप्रीम कोर्ट जो है सभी फाइल्स जितने भी आल एफ I R हुए हैं उनको कहाँ ट्रांसफ़र कर दिया गया? इंदौर। तो सुप्रीम कोर्ट की यह कौन सी शक्ति है कि किसी भी देश के किसी भी न्यायालय से सारे फाइल कहीं पे भी जहाँ उसे उचित लगे वहाँ पे वो ट्रांसफ़र कर सकता है। ये कौन सी शक्ति है, ये आपको सर्च करना है, ठीक है। इसके बाद है पेज नंबर 14 पे, पेज नंबर 14 पे ही है malaria set to be notifiable disease across India even as case saw a decline, है ना। अभी भी भारत में जो है मलेरिया एक मतलब, आ, एक, एक तरीके का आ, ऐसा डिजीज है जो कि मतलब नोटिफाइबल है, मतलब उसे आ, मतलब रोकथाम के लिए उसके उपाय किए जाने चाहिए, ऐसे डिजीज़ है, ऐसे डिजीज में वो आता है, है ना। तो इसी पे पूरी बात की गई है, तो आप इसको देख लेंगे। इसके बाद जो है Adani Ports begins 130 million dollar bond buyback in डेप्ट रिजिग, ठीक है। अदानी पोर्ट ने जो है शुरू कर दिया है 130 मिलियन डॉलर बॉन्ड का बायबैक इन डेप्ट रिजिग, ठीक है। तो ये कर दिया अडानी पोर्ट ने, तो आप इसे भी देख लेंगे। Adani Ports and Special Economic Zone on Monday started it first डेप्ट बायबैक, ऋण के लिए buyback programme since the conglomerate conglomerate was targeted by US short seller in January. तो इसको आप देख लेंगे। इसके बाद जो है आज के 25 अप्रैल को और कुछ नहीं पढ़ना था, तो ये यहाँ तक समाप्त होता है। और फिर अब हम 26 का वो करेंगे, तो इसके लिए इतना ही। यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं अगले न्यूज़ में, ठीक है, धन्यवाद।